हेलो एवरीवन, मैं MITHUN SINGH स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। Bihar STET, जी हां, ये फिर से एक बार फॉर्म आ चुका है और इसकी आखिरी डेट जो रहने वाली है 2 जनवरी तक आप इसे अप्लाई कर सकते हो ऑनलाइन। ये बातें आपको बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर पता होनी चाहिए। अब बहुत सारे डाउट आ रहे होंगे आपके कि चलो सब्सिडरी में आपके दो सब्जेक्ट बन रहे हैं, आप दोनों सब्जेक्ट से क्या स्टेट की परीक्षा दे सकते हो क्या? सारी बातें इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि SUBJECT COMBINATION कैसे चुने। जो जॉब लेने के बाद जो है बहुत सारे लोगों का बीपीएससी में जॉब होने के बाद जो है SUBJECT COMBINATION की वजह से उनकी नौकरी रह गई है। ये बातें ऑफिशियल है, आप जाकर देख सकते हो बीपीएससी की वेबसाइट पे। SUBJECT COMBINATION कुछ और था, स्टेट इन्होंने कुछ और से पास किया, बीपीएससी किसी और से भर दिया और इस गफलत में उनकी नौकरी चली गई। तो ऐसा आपके साथ ना हो, इसलिए इस वीडियो को पूरा देखना है। मैं मानता हूं कि मैं पूरे वीडियो को बना दूं, उसके बावजूद भी आपके मन में कुछ शंका जो है जरूर रहने वाली है, डाउट आपके अंदर रहेगा ही रहेगा। तो ऐसे में आपके जो भी डाउट होंगे ना, नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर लीजिएगा। लेकिन आपसे हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है, पूरी वीडियो देख लेने के बाद ही आप डाउट कर, आप जो आपके डाउट है वो कमेंट नीचे तभी करना जब आप पूरी वीडियो देख लें, तब हो सकता है कि आपके डाउट को इस वीडियो में सॉल्व पहले ही करा दिया गया हो। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे कि SUBJECT COMBINATION कैसे चुने, इसकी बात हम लोग सबसे पहले करेंगे। सबसे ज्यादा डाउट सभी बच्चों का इसी में होता है। Syllabus कैसा रहेगा इसके बारे में भी बात करेंगे, passing marks क्या है इसके बारे में भी बात करेंगे। सारे आपके डाउट जो है मैं क्लियर करने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। चलिए सीधे मैं आपको लेकर चलता हूं जो ऑफिशियल पीडीएफ आई है वहां पे। यहां से आप देख सकते हो एस्टेट की परीक्षा कौन दे सकता है। सबसे पहले मैं ना जो जरूरी चीजें हैं वो आपके साथ साझा कर देता हूं। देखिए, सब्जेक्ट के लिए बीएड का पास होना जरूरी है। अगर आपके पास बीएड नहीं है आप अप्लाई नहीं कर सकते हो। अपियरिंग वाले क्या बीएड अपियरिंग वाले से फॉर्म को भर सकते हैं? बिल्कुल नहीं भर सकते हैं। आगे देख लीजिए, अगर आपके पास ग्रेजुएशन या फिर स्नातक जिसे बोलते हैं और बीएड का मूल प्रमाण पत्र नहीं है तो इसकी जगह पे आप जो है प्रोविजनल सर्टिफिकेट अपलोड करेंगे। यानी कि सर्टिफिकेट तो ये लेंगे ही लेंगे, चाहे वो मैनुअल हो या ऑनलाइन वाला हो। यानी कि ऑप औपबंधिक जो प्रमाण पत्र है आपका, जिसे आप बोलचाल की भाषा में प्रोविजनल सर्टिफिकेट बोलते हो, वो आपको अपलोड करना है एनी how. ठीक है, आगे देखते हैं। इंजीनियरिंग से जिन्होंने ग्रेजुएशन करा है, जो गणित की विशेषज्ञता रखते हैं, वह गणित विषय से और विज्ञान की विशेषज्ञता रखने वाले विज्ञान सब्जेक्ट से आवेदन करेंगे। अगर किसी अभ्यर्थी का किसी एक स्तर पर एक से अधिक योग्यता रखते हो तो वो किसी एक ही सब्जेक्ट में आवेदन करेंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि मेरा इंग्लिश से भी कॉम्बिनेशन बन रहा है या हिंदी से भी बन रहा है, साथ में एसएसटी से भी बन रहा है। बहुत सारे लोगों का कहना है कि मेरा मैथ से भी बन रहा है और साइंस से भी बन रहा है। तो देखिए, आपका अगर ऑनर्स पेपर मैथ है तो मैथ के साथ आप जाओगे। अगर आपका ऑनर्स पेपर साइंस वाले सब्जेक्ट में से किसी एक के साथ है तो साइंस वाले के साथ जाइए, बाद में आपको तकलीफ होने वाली है। प्लीज आप जो है इसमें जो है अपनी बुद्धिमत्ता ना लगाएं, जो आपका ऑनर्स पेपर है उसी के अकॉर्डिंग जाएं आप। चलिए अब एक एक करके मैं दिखाता हूं आपको क्या कैसे भरना है। सबसे पहले भाषा विषय की बात कर लेते हैं, हिंदी, इंग्लिश, संस्कृत वाले सब्जेक्ट की।
कोई भी भाषा विषय के फॉर्म वही अभ्यर्थी भर सकते हैं जो स्नातक स्तर पर ऑनर्स के रूप में भाषा उन्होंने पढ़ा है या फिर सब्सिडरी के रूप में पढ़ा है। यानी कि अगर आपने दो साल जो है सब्सिडरी के तौर पर पढ़ा है तो आप यहाँ पे कर सकते हो आवेदन। याद रखिएगा, कंपोज जो कंपोजिशन विषय के रूप में अगर आप भाषा पढ़े हैं तो भाषा विषय में आवेदन नहीं कर सकेंगे। कंपोजिशन विषय में नहीं, आपको एज ए सब्सिडरी पेपर अगर आपने हिंदी, इंग्लिश, संस्कृत, उर्दू, बंगला में से रखा है तो ही आप भर सकोगे। कंपोजिशन वाले सब्जेक्ट में आपका काम नहीं चलेगा। आगे देखिए साइंस के लिए, साइंस में अगर आप स्नातक पर आपने प्राणी शास्त्र, वनस्पति शास्त्र, रसायन शास्त्र विषय पढ़ा है तो आप विज्ञान विषय से आवेदन करना होगा आपको, यानी कि बायोलॉजी, जूलॉजी और केमिस्ट्री अगर आपने पढ़ रखा है तो आप जो है साइंस सब्जेक्ट से आवेदन कर सकते हो। ऑनर्स कोई भी हो मायने नहीं रखता, ये तीनों सब्जेक्ट का कॉम्बिनेशन होना चाहिए। देखिए स्पष्ट रूप से लिख दिया गया है, तीन विषय आपने पढ़ रखा है, काम आपका बनेगा। आगे देखते हैं, आगे देखिए गणित विषय की अगर मैं बात करूं, अगर आपका स्नातक स्तर पर भौतिकी, गणित और रसायन शास्त्र अगर आपने पढ़ रखा है तो आपको गणित विषय से ही आवेदन करना होगा। समझ रहे हो बात को? ऑनर्स कोई भी हो मायने नहीं रखता है, यानी कि फिजिक्स वाले, केमिस्ट्री वाले, मैथ वाले, आपको जो है मैथमेटिक्स से ही भरना होगा। याद रखिएगा कि बस आपका यह तीन विषय जो है पढ़ा हुआ होना चाहिए। पीसीएम जिन्होंने पढ़ा है वो मैथ से भरेंगे फॉर्म को। अब जैसे सपोज कर लेते हैं किसी का केमिस्ट्री और बायो है तो वो साइंस वाले सब्जेक्ट में जाएगा। आगे देखते हैं, अब बात करते हैं एसएसटी वाले सब्जेक्ट की। तो इतिहास, भूगोल, अर्थशास्त्र, राजनीतिक शास्त्र में से कोई दो विषय ग्रेजुएशन में आपने अगर पढ़ रखा है तो आप सामाजिक विज्ञान से भरेंगे। अब देखिए डाउट यहाँ पे ये आता है ना किन्हीं का हिंदी और इंग्लिश इसके साथ साथ एसएसटी का भी कॉम्बिनेशन बन रहा है, तो ऐसे में अगर आपका ऑनर्स पेपर हिंदी या इंग्लिश है तो उसके साथ आप जाओगे बेटर रहेगा। आप जो है सब्सिडरी वाले पेपर में जो है इसे छोड़ सकते हो। अगर आपका मन है कि एसएसटी में ही फॉर्म भरे और दोनों जगह पे योग्यता बन रही है, एसएसटी में भी बन रही है और भाषा में भी बन रही है, तो आप किसी एक से ही फॉर्म भरोगे, अदरवाइज आप समस्या में पड़ोगे। आगे देखिए, कहने का मतलब यह है कि अगर आपने स्थान स्नातक स्तर पर भूगोल या इतिहास में से कोई एक विषय निश्चित तौर पर पढ़ा हुआ होना चाहिए आपको। देखिए यहाँ पे स्पष्ट रूप से लिख दिया गया है कि अगर आपने भूगोल और इतिहास में से कोई अगर आपने पढ़ा है तो ही आप अप्लाई कर सकते हो। एक बार पुनः कहेंगे, ऑनर्स कोई भी हो मायने नहीं रखता है, बस दो विषय अवश्य पढ़ा होना चाहिए, एक विषय भूगोल और एक विषय इतिहास होना चाहिए। यहां तक सारी बातें सब्जेक्ट वाला कॉम्बिनेशन मैंने आपके साथ जो है क्लियर कर दिया होगा। अब देखिए मैं आपको सीधे फिर से मैं जो है अपने थंबनेल पे लेकर चलता हूं और अब जो है सिलेबस कैसा रहे,
हेलो एवरीवन, मैं मिथुन सिंह।
अब देखिए मैं आपको सिलेबस की ओर लेकर चलता हूं। वेट अ मिनट, एक्चुअली थोड़ी सी यहाँ पे गफलत हो गई है।
एक मिनट मैं आपको वेट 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 थंबनेल की ओर लेकर चलता हूं ताकि आपको जो है कोई भी डाउट आपका ना रहे। चलिए मिल गया ये थंबनेल। देखो अब थंबनेल में मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा। देखिए SUBJECT COMBINATION मैंने आपको क्रिस्टल क्लियर कर दिया। Syllabus के बारे में देखिए मैं आपको एक प्लेलिस्ट दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, अभी वीडियो अपलोड नहीं हुई है, माफी चाहूंगा। अब देखिए एक एक करके, जैसे फिजिक्स का Syllabus क्या रहने वाला है, देखिए पेपर वन पेपर टू दोनों होता है, तो फिजिक्स का पेपर वन भी मैं अपलोड कर दूंगा, पेपर टू भी अपलोड कर दूंगा। अब बात करते हैं इसी तरह से केमिस्ट्री, एसएसटी, हिंदी, इंग्लिश सभी सब्जेक्ट का जो है पेपर वन और पेपर टू दोनों अपलोड कर दूंगा, यानी कि नाइन टेन का भी Syllabus मैं अपलोड कर दूंगा और इलेवन ट्वेल्व का भी जो है मैं पेपर अपलोड आप के लिए कर दूंगा। अब बात करते हैं passing marks क्या रहेगी, तो देखिए फिफ्टी परसेंट जनरल वाले जो है फिफ्टी परसेंट में आपका काम चल जाएगा, आप किसी भी स्टेट से हो फर्क नहीं पड़ता है। महिलाओं के लिए छूट है, उसके बारे में एक अलग सी वीडियो में छोटी सी आपके लिए लेकर आ जाऊंगा, जहां पे आपको इसके बारे में बात कर देंगे, passing marks के बारे में आपको डिटेल से सारी जानकारी मैं दे दूंगा। तो अब बात आती है कि अंतिम तिथि का इंतजार करें या फॉर्म भर लें। देखिए एस, जो BSTET का वेबसाइट है, कभी पेमेंट में प्रॉब्लम आ जाती है, कभी रजिस्ट्रेशन में प्रॉब्लम आ जाती है, कभी फोटो अपलोड नहीं होता है, तो प्लीज एक दिन पूरा डेडिकेट होकर फॉर्म भर लीजिए, उसके बाद आप पढ़ाई में लग जाएं। याद रखें, मैं आपको फिर से सलाह दूंगा, नाइन टेन के एनसीईआरटी के बुक्स की जो पहले मैथमेटिक्स वाले के लिए मैं खासकर बताना चाहता हूं, जो इंडेक्स वाला होता है ना वो देख लीजिए आप। सपोज कर लो कि आप जो है परिमेय संख्या पढ़ना चाहते हो, है ना, रैशनल इरेशनल नंबर पढ़ना चाहते हो, तो जो सब्जेक्ट आई मीन जो क्वेश्चन आते हैं ना प्रॉब्लम वाले, न्यूमेरिकल प्रॉब्लम, उससे पहले जो डेटा दिया जाता है उसे जरूर पढ़ लें। हर विषय के लिए है, अच्छे से लाइन बाय लाइन पढ़ें और हो सके एसएसटी वाले तो वन लाइनर जो एनसीईआरटी का आता है अलग-अलग बुक में, मैं उसकी जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देने की कोशिश करूंगा, वहां से आप बुक को परचेस कर सकते हैं। Syllabus के लिए अलग से वीडियो आएगी, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, टाइम टू टाइम चेक करते रहिएगा, मिल जाएगा आपको। बाय the way, अभी भी आपका कोई डाउट हो, कोई समस्या हो, कोई समा-, समाधान आप चाह रहे हो तो नीचे कमेंट करके आप जो है मुझसे पूछ सकते हो। चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में। सारे इन्फॉर्मेशन मैंने आपको पूरी पूरी देने की कोशिश करी है। बाय the way कोई डाउट रहता हो तो नीचे पूछ लीजिएगा। वीडियो यहां तक देख ली है तो एक बार जय हिंद जरूर लिख दीजिएगा, ताकि जो है आप मेरा भी मॉरल बूस्ट हो, देश का भी, और हम सभी जो है एक दूसरे से कनेक्ट फील करें। Thank you so much.